Hello friends, education with Poonam ma'am channel में आपका स्वागत है। इस सीरीज के अंदर हम जो UPSC PCS है उसके मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो ये बहुत ही मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, आप लेसन्स को कंप्लीट वॉच कीजिए जिससे आने वाले एग्जाम के अंदर आपको बहुत ही फ़ायदा मिलेगा। तो चलिए जो आज का लेक्चर है वो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, यह कीट कपास के पौधों के फ्लोएम या जीवित ऊतक से पौधों के रस को चूसते हैं, जो पत्तियों में बने भोजन को स्थानांतरित करता है। यह कीट लीफ कर्ल वायरस के भी वाहक होते हैं और आमतौर पर कपास के पौधे की प्रौढ़ पत्तियों को लक्षित नहीं करते। यह संदर्भ कपास के किस कीट के संबंध में है? लाल कपास बग, पिंक बॉलवर्म, कपास एफिड या सफ़ेद मक्खी। तो ये किससे संबंधित है कि जो ये कीट है ये पौधों के फ्लोएम या जीवित ऊतक का जो रस होता है उसको चूसते हैं और जो पत्तियों में जो भोजन स्थानांतरित होता है उसको खाते हैं और इसको यह कीट लीफ कर्ल वायरस के नाम से जाना जाता है, उसका वाहक होता है और ये जो कपास के प्लांट्स होते हैं उन पर पाया जाता है। तो ये कौन सा कपास का कीट है जो कपास की फसल को नष्ट करता है? तो ये है सफ़ेद मक्खी। नेक्स्ट है, हाल ही में वोस्टोक 2018 समाचारों में है। यह किन देशों के बीच होने वाला सैन्य अभ्यास है? भारत, संयुक्त राज्य अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया, रूस, फ्रांस और चीन, रूस, चीन और मंगोलिया, रूस, भारत और फ्रांस। तो जो वोस्टोक 2018 है ये समाचारों में रहा और ये एक सैन्य अभ्यास है। तो ये किन किन देशों के बीच में हुआ? तो ये हुआ रूस, चीन और मंगोलिया। तो हाल ही में वोस्टोक 2018 समाचारों में है। यह किन देशों के बीच होने वाला सैन्य अभ्यास है? तो रूस, चीन और मंगोलिया। नेक्स्ट है, भारत का चालू खाता घाटा सकल घरेलू उत्पाद का लगभग थ्री परसेंट होने वाला है, जो कि खतरनाक है। हाल ही में जारी किए गए आंकड़ों का विश्लेषण करते हुए सी ए डी के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, अवमूल्यित मुद्रा आमतौर पर देश के सी ए डी को कम करने में मदद करती है। दूसरा, नोटबंदी का निर्यात पर अधिक असर पड़ा जिससे सी ए डी में बढ़ोतरी हुई। तीसरा है, जी एस टी का आयात पर अधिक प्रभाव पड़ा जिससे सी ए डी में बढ़ोतरी हुई है। नीचे दी गई कोट से सही कथन का चयन कीजिए। तो पहला है केवल एक और दो, दूसरा है केवल दो और तीन, और तीसरा है एक, दो और तीन, और चौथा है केवल एक। तो इसमें से जो कौन सा कथन है वो सही है?
जो भारत का चालू खाता घाटा सकल घरेलू उत्पाद है उसके संबंध में, तो ये है केवल एक, यानी कि अवमूल्यित मुद्रा आमतौर पर देश के सी ए डी को कम करने में मदद करती है। नेक्स्ट है, रुद्रसागर झील में वार्षिक नौका दौड़ उत्सव भारत के किस राज्य से संबंधित है? तो जो रुद्रसागर झील है इसमें हर साल एक वार्षिक नौका दौड़ है उसका आयोजन करवाया जाता है। ये किस राज्य से संबंधित है? उत्तराखंड, केरल, उत्तर प्रदेश या त्रिपुरा। तो रुद्रसागर झील में वार्षिक नौका दौड़ उत्सव भारत के किस राज्य में संबंधित है? तो ये त्रिपुरा से संबंधित है। नेक्स्ट है, हाल ही में यूपीआई 2.0 एकीकृत भुगतान इंटरफेस लॉन्च किया गया था। यह निम्नलिखित में से किसके द्वारा विनियमित है? एनपीसीआई, सेबी, आरबीआई और एनपीसीआई, आरबीआई। तो हाल ही में यूपीआई 2.0 एकीकृत भुगतान इंटरफेस लॉन्च किया गया था, यह किससे संबंधित है? तो यह आरबीआई से संबंधित है। नेक्स्ट है, हाल ही में दंतक परियोजना समाचारों में थी। यह परियोजना भारत और किस देश के बीच में है? तो जो दंतक परियोजना है यह किस देशों के बीच में है? नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका या भूटान। तो हाल ही में दंतक परियोजना समाचारों में थी। यह परियोजना भारत और किस देश के बीच में है? तो ये भारत और भूटान के बीच में है। नेक्स्ट है, हाल ही में समाचारों में रही जिब्राल्टर की खाड़ी किन दो महासागरों को आपस में जोड़ती है? तो जो हाल ही में समाचारों में रही जो जिब्राल्टर की खाड़ी है ये किन दो महासागरों को आपस में जोड़ती है? लाल सागर और हिंद महासागर, उत्तरी प्रशांत महासागर और कैरेबियन सागर, अंटार्कटिका महासागर और भूमध्य सागर, या उत्तरी अंटार्कटिका महासागर और उत्तरी सागर। तो हाल ही में समाचारों में रही जिब्राल्टर की खाड़ी किन तो दो महासागरों को आपस में जोड़ती है? तो ये जोड़ती है अंटार्कटिका महासागर और भूमध्य सागर को आपस में जोड़ती है। तो हाल ही में जो जिब्राल्टर की खाड़ी है जो समाचारों में रही तो वो दो महासागरों को आपस में जोड़ती है, तो वो है अंटार्कटिका महासागर और भूमध्य सागर। नेक्स्ट है, हाल ही में उड़ीसा ने विधान परिषद के निर्माण के लिए एक प्रस्ताव पारित किया। किसी राज्य में उच्च सदन के निर्माण के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। प्रस्ताव को सदन में उपस्थित सदस्यों को दो बटे तीन बहुमत द्वारा पारित किया जाएगा। दूसरा है, सीटों की संख्या चालीस से अधिक होगी लेकिन विधानसभा की संख्या के आधे से कम होगी। आमतौर पर राज्यों में उच्च सदन नहीं है क्योंकि इसे संसद में पारित कराना एक कठिन काम है। इसे अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत संविधान संशोधन द्वारा पारित किया जाता है। तो नीचे दिए गए कूट से सही कथन का चयन करें। केवल एक और दो, दूसरा है केवल दो और तीन, तीसरा है एक दो और तीन और चौथा है केवल एक। तो इसमें से जो द है यानी केवल एक कथन है वो सही है।
कि हाल ही में उड़ीसा ने विधान परिषद के निर्माण के लिए एक प्रस्ताव पारित किया। किसी राज्य में उच्च सदन के निर्माण के संबंध में सही कथन कौन सा है? तो प्रस्ताव को सदन में उपस्थित सदस्यों के दो बटे तीन बहुमत द्वारा पारित किया जाएगा। यह कथन सही है। नेक्स्ट है, कुछ लोगों का मानना है कि केरल में बाढ़ के कारण होने वाली अत्यधिक क्षति वर्षा के खराब पूर्वानुमान के कारण हुई। वर्षा का पूर्वानुमान संवहनी बादलों के मूवमेंट को ट्रैक करने से संबंधित है। संवहनी वर्षा के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला है, यह स्थलीय अवरोधों के कारण लैंडन विंड में नमी में वृद्धि होने के कारण होता है। दूसरा है, यह सीमित स्थानों पर होती है और इसकी बूंदों का आकार आमतौर पर ओरोग्राफिक वर्षा की तुलना में बड़ा होता है। तीसरा है, यह विभिन्न सतह क्षेत्रों में असमान ताप के कारण होता है। नीचे दिए गए कोड से सही कथन का चयन करें। केवल एक और दो, केवल दो और तीन, केवल एक और दो या इनमें से कोई नहीं। तो नीचे दिए गए कोड से सही कथन का चयन है इसमें बी दो और तीन, यानी यह सीमित स्थानों पर होती है और इसकी बूंदों का आकार आमतौर पर ओरोग्राफी वर्षा की तुलना में बड़ा होता है और यह विभिन्न सतह क्षेत्रों में असमान ताप के कारण होती है। नेक्स्ट है, हाल ही में भारतीय निर्वाचन आयोग ने सभी राष्ट्रीय और राज्य स्तरीय दलों के साथ बैठक की। ईसीआई की भूमिका के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, संसद, राज्य विधानसभा और स्थानीय निकायों के लिए भारतीय निर्वाचन आयोग चुनाव आयोजित कराता है। दूसरा है, सांसदों की अयोग्यता पर राष्ट्रपति को और विधायकों की अयोग्यता पर राज्यपाल को सलाह सांसदों की अयोग्यता पर राष्ट्रपति को और विधायकों की अयोग्यता पर राज्यपाल को सलाह देने में भी भारतीय निर्वाचन आयोग की अर्धन्यायिक भूमिका रहती है। तो नीचे दिए गए कोड से सही कथन का चयन कीजिए। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक और ना ही दो। तो इसमें से कौन सा कथन है? इसमें एक भी कथन है वो सही नहीं है। नेक्स्ट है, हरियाणा में एक से सोलह फरवरी 2020 में आयोजित चौंतीसवीं सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेले का थीम राज्य कौन सा प्रदेश था? राजस्थान, उत्तराखंड, जम्मू कश्मीर या हिमाचल प्रदेश? तो हरियाणा में एक से सोलह फरवरी 2020 में आयोजित चौंतीसवें सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेले की थीम का राज्य कौन सा था? तो वो था हिमाचल प्रदेश। तो फ्रेंड्स, ये थे हमारे यूपीएससी पीसीएस की मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। आपको ये क्वेश्चन कैसे लगे कमेंट करके ज़रूर बताएं।
आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। इसकी पीडीएफ आपको Telegram पे मिल जाएगी। Telegram का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। मैं Unacademy पे भी एजुकेटर हूँ, तो आप मुझे Unacademy पे भी फॉलो कीजिए। Unacademy का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अगर आप Unacademy पे कोई भी प्लस कोर्स लेना चाहते हैं तो आप मेरा रेफरल कोड आई बी चूरू पचास चौहत्तर यूज कीजिए और टेन परसेंट का डिस्काउंट है वो पाइए। तो आज के लिए इतना ही। Thank you.